जायेन दोस्तों, आरेसी भारत चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम उन्बॉक्सिंग करेंगे जो वनफ्लॉस का नया नाइन आर्टी मुबाइल है। उसका एक retail box यह उसका retail box है इसको हम unboxing करेंगे और इसके अंदर देखेंगे क्या features हैं और क्या mobile के अंदर है और क्या box में हमें मिलता है इसके इसको हम check करेंगे और पूरा वीडियो देखें अन तक देखें और नए वीडियो पाने के लिए इसको like and subscribe जरूर करें और bell icon को all में select करके open करें हम open करते box को इसके अंदर क्या मिलता है यह oneplus का एक rt mobile मिलता है यह mobile है इसके अंदर हमें क्या-क्या मिलता है मैं आपको बताता हूं जैसे कि इसके अंदर यह है 8GB and 28GB storage के साथ और इसके अंदर जो हमें मिलता है ब्लैक यह hacker ब्लैक है और इसके अंदर रैम है 8GB और 128GB की storage है और इसमें जो हम लोगों को मिलता है कॉम का 888 processor मिलता है आगे बात करेंगे हम इसमें क्या-क्या मिलता है हम box को रखेंगे side में और यह एक इसका invoice है जो oneplus की दरफ से है इसको भी हम रखेंगे side में आगे हम देखते हैं इसके अंदर हमें क्या-क्या मिलता है हम इसको open करते हैं चलिए open करते हैं उसके बाद देखते हैं इसमें क्या मिलता है सबसे पहले इसकी plastic casing इसको अटाते हैं उसके बार देखते हैं इसके इंदर हमें क्या-क्या मिलता है ठीक है बहुत अच्छा box लगता है देखिए बिल्कुर रैड कलर में आता है और काफी बड़ा box है जैसे कि आजकल छोटे boxes का trend है लेकिन box देखी कितना अच्छा है पूर तो हम उठाते हैं अपना OnePlus RT इसको देखिए इसमें बिल्कुल cover case polybag के साथ आता है इसमें क्या-क्या मिलता है पचलिए mobile रखते हैं साइड में सबसे पहले हम देखते हैं इसके अंदर box में क्या-क्या है एक black case मिलता है देखिए आप बिल्कुल black है काफी अच्छी quality है अच् tagline है उसको और एक red cable मिलती है जो USB2C cable है charging cable और इसका वाप charger मिलता है यह 65 watt है जो complete claim करती है इसको बोलती है कि 29 minutes के अंदर 0-100 charge किया जा सकता है इसको और इसकी OnePlus की branding की गई है इसके उपर और इसमें कुछ सेट वह दी गई है इसकी MPR और मिली MPR की details चलिए इसको भी side में रखते हैं और आगे देखते हैं हमें क्या मिलता है दूसरी चीज़ हमें इसके अंदर जो हमें इसका अंदर section है literature section उसको देखते हैं क्या-क्या मिलता है इसको इसका एक के बैक टाइप में है उसमें हमें क्या मिलता है सबसे पहले वैलकम लेटर मिलता है जो इसका oneplus की तरफ से आता है ये देखिए और इसमें सीमेजेक्टर टूल दिया गया है काफी इच्छी कॉलिटी है इसकी और इसमें काफी एच्छी लेंग्विज काफी चीज़े लिखी गए जैसे कॉंगरेचलेशनी और साइनी निव वनप्लडस आर्टी 5जि इसको चलिए साइड में रखते हैं बौक्स को भी साइडões रखते और क्या-क्या मिलता है इसमें जैसे कि पने नोरी को 那ख मिला है कि इसकोम करने के बाद लेटर में छदिटेश रहा है चलिए इसको भी साइड में रखते हैं और बात करते हैं आइर चलिए फोन के बारे में कि है किया अध्यीत हट अध्याद क тебе फॉन कोई Beginning बूट और आयफोन उसके बारे में हम बात करेंगे और इसका जो हम जब तक बात करते हैं काफी शाइनी दिखता है आपको अगर दिख रहा होगा तो शाइनी ब्लैक एकदम और पीछे इसका ग्लास दिया गया और फ्रंट में भी गोरिला क्लास कोटिंग है और इसमें कवर के सुनी आयमेक सेंसर के साथ और जो आता है वो 16 मेगा पिक्सल के साथ आता है और अधर जो है आपका तो में कशल का कैमरा है देखिए आप कितना करता है काफी अच्छी ब्रैंडिंग और वन प्लस की जो लोगों है उसको भी दिया गया ब्रेंडिंग के साथ कि यह आउट फोन में जाकर कि हम देखते हैं यह जी जी जैसे कि आपको मैं पहले ही बता चुका हूं यह एंड्रोड 11 बेस्ट है और इसका जो ऑक्सिजन वैसे वो भी 11 बेस्ट है और हम इसके अंदर लगबग तीन जो मेजर अपडेट है मेजर अपडेट माने की जैसे 14 मिलने चाहिए और तीन साल का या चार साल का लगबग एंड्रोड का सिक्रेटी पैच अपडेट देता है वन प्लस जैसे की वन प्लस के जो माना जाता है वह सबसे अच्छी चीजी मानी जाती है कि जो रेगुलर अपडेट हमें मिलते हैं तो अच्छा फोन है और मैंने आ लोग की फेस लोग जैसे कि आप देखेंगे जैसे ही आपने फेस के पास ले जाएंगे वैसे ही आपका यह ओपन हो जाएगा ठीक है अभी नहीं हो रहा है तो बात में देखते हैं इसको और हम बात करते हैं आगे इस फून के बारे में हम कि इसकी कुछ क्वालिटी केमरे क की बात करते हैं दो के Gothic जैसे की है हम इसको देखते हैं इसमें क्या है डिक है क्लिक करते हैं जैसे कि सकते हैं काफी baik तो हम बात करते हैं दोस्तों आगे जैसे कि हम इसमें देखते हैं कि हाइबेट ृट है या क्या है हम इसको ल specialty दखते हैं ति उसमें क्या हमें मिलता है नहीं है हाइब प्रीट स्लोट नहीं कर पाएंगा ये एक सिंगल डुल सिम स्लोट है और कुछ नहीं इसमें और बात करते हैं तो साइड में जैसे कि इसका पावर अन ऐंट अफ बटन है और इसमें साइस यह स्लाइडर हैं जो एक सिंगेचर है जो काफी अच्छा काम करता है काफी अच्छा है यह सडलनी अगर आपको रिंगिंग और साइलेंट करना हो तो काफी अच्छा वर्क करता है उसको और साइड में बात करते हैं यह आपका वॉल्यूम रॉकर है अपन डाउन के लिए और इसके जो हम नीचे बात करते हैं चार् कि लिए माइक दिया गया और हम बिल्ड क्वाल्टी की बात करते हैं काफी अच्छी काफी प्रीमियम लगता है यह बोल सकते हैं कि फ्लैक्षिप किलर फोन ही है और वन प्लस ने बनाया है जैसे हर साल वनप्लस एक मुबाइल लॉंच करता है एर के एंड में टी तो इस बार उन्हें 9T ना लॉंच करके एक वन प्लस का जो आर सक्सेसर था उसका ही आर्टी मुबाइल लॉंच किया यह भी रिसेंटली लॉंच हुआ है और हम बात करते हैं जैसे कि आगे इसमें क्या है यह काफी अच्छा वर्क करता है इसकी स्क्रीन का जो पैनल एक एमुलेट पैनल चलिए दोस्तों हम इसकी डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं कि यह पन्च हुल डिस्प्ले के साथ आता है जिसमें 16 मेगा पिक्सल का एक कैमरा लगावा है सेलफी लेने के लिए और इसका जो डिस्प्ले है वो 6.62 इंचे जो कि इसके अंदर प्रॉसेसर भी काफी अच्छा दे आए गाए ट्रीपल एट ट्रीपल एट स्नैप डिरिगन के साथ आता है जो कि एक सिंग्नेचर प्रोसेसर है जिसमें गेमिंग का बजा दुगना हो जाने वाला है और हम इसकी प्राइजिंग के बारे में बात करते हैं तो इसकी जो प्राइजिंग स्टार्ट होती है फो टू डवल ट्रिपल नाइन से यानि के बैले सजा 999 रुपे में लेकिन आपको इसमें एमाजॉन के अंदर कुछ डिसकाउंट से जो की आपका डिसकाउंट के बाद इसमें क्या प्राइज होता है आप चेक कर सकते हैं और अगर आप कोई वीडियो पसंद आ रही है तो इसको लाइक जुरूर करें और इसके दो वेरियंट आते हैं जो एक 8GB और 128GB है और दूसरा जो आता है 12GB 256GB का आता है जो 46 जा 999 रुपे का आता है और दो कलर वे बात करें तो काफी अच्छा प्रीमियम फोन लगता है चलिए हम इसको रखते हैं अपने केस के अंदर और अगर आप कोई वीडियो पसंद आई हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और लाइक जरूर करें अपने दोस्तों तक इस वीडियो को जरूर पहुचाए जरूर आप करें